नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है दोस्तों। आप सभी को सो मैनी थैंक्स कि आप मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। आज मैं आपके सामने एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन लेके आई हूँ दोस्तों, चोकर के फ़ायदे। चोकर वही जो आटे में हम छलनी में छान कर उसको फेंक देते हैं। उसके इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं अनगिनत कि आप यदि बिना छना हुआ अगर आप आटा की रोटी बना के अगर आप खाते हैं दोस्तों तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। प्रकृति ने जो भी चीज़ हमको खाने की जिस रूप में प्रोवाइड की है, अगर यदि हम उसको उसी रूप में हमारे शरीर में ग्रहण करते हैं तो वो हमारे शरीर के लिए कई गुना फ़ायदेमंद होती है। लेकिन हम क्या करते हैं कि उसको हम हमारे अकॉर्डिंग उसको परिवर्तित करके खा लेते हैं। यदि ज़रूरत हो तो हम थोड़ा सा उस, उसके रूप को परिवर्तित खाएँ, खाएँगे, उतना ही परिवर्तित करेंगे जिससे कि हमारे स्वास्थ्य के अंदर लाभ हो। यदि हम उसे ज़रूरत से ज़्यादा परिवर्तित करके खाएँगे तो वही खाने की जो भी वस्तु हैं वो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होगी। उदाहरण के लिए जैसे गेहूँ है तो गेहूँ को हम अंकुरित करके खा सकते हैं दोस्तों, लेकिन उसको ज़्यादा टाइम तक हम डेली अंकुरित करके नहीं खा सकते तो हम उसको आटे के रूप में उसका उपयोग करते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं कि उसके चोकर को छान के फेंक देते हैं। उसी गेहूँ को यदि हम और बारीक पीस कर उसका मैदा बना के, मैदे के रूप में यदि हम उसका इस्तेमाल करते हैं तो वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है। चोकर जो होता है गेहूँ का एक ऊपरी बाहरी परत होती है, जो महत्वपूर्ण भाग होता है, जिसे कि हम चोकर के नाम से जानते हैं। ये गेहूँ का एक बाहरी आवरण होता है जो कि पीसने के बाद में गेहूँ की भूसी यानी चोकर में परिवर्तित हो जाता है। चोकर जो होता है अपने अंदर एक बहुत ही ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स की मात्रा लिए हुए होता है, परंतु अधिकतर लोग जो है आटे को छान कर और बची हुई जो चोकर होती है उसको अनुपयोगी समझकर उसको फेंक देते हैं। चोकर के जो हन सौ सौ ग्राम चोकर के अंदर दस प्रतिशत जो होता है जल होता है दोस्तों, और चौदह प्रतिशत उसमें प्रोटीन होता है, फोर फोर पॉइंट फोर प्रतिशत उसमें फैट होती है, टू पॉइंट फाइव प्रतिशत उसमें खनिज लवण होता है और टू पॉइंट फाइव प्रतिशत उसमें कार्बोज होता है, जो कि आटे की तुलना में कहीं ज़्यादा होता है। चोकर के अंदर बड़ी मात्रा में पोटास होता है जो कि आपकी बड़ी आंत के कैंसर से आपको बचाता है। आटे के अंदर चोकर मिलाकर खाने के से आपको कब्जियत की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। चोकर जो है एक एक तरह सा जो है मृदु रेचक, एक जिसको बोल दस्तावर बोलते हैं, वो होता है। इससे जो आपका मल है वो आंतों के अंदर चिपकेगा नहीं और इजी वे में पतला होकर इजी वे में जब आप फ्रेश होने जाएंगे तो निकल जाएगा। एक बंधा हुआ मल बिना किसी जोर लगाए आप आसानी से निकल जाएगा। चोकर में लगभग सभी प्रकार के विटामिन और मिनरल्स होते हैं, अतः यह पौष्टिकता का एक बहुत ही अच्छा स्रोत होता है। और चोकर के अंदर जो है फाइबर की मात्रा बहुत ही ज़्यादा अधिक होने के कारण यह आंतों के अंदर जो चिपके हुए मल होता है उसको भी निकाल कर फेंकने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अमीरों के बोर्नविटा से चोकर ब्रांड का ब्रांड से बना हुआ चोकर ब्रांड से बना हुआ बोर्नविटा गरीबों के लिए बहुत ही ज़्यादा वरदान बेहतर विकल्प हो सकता है।
रक्त एवं चोकर दोनों क्षारधर्मी होने के कारण ये आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। जिनको भी बवासीर और भगंदर की समस्या होती है, वो आटे के चोकर बिना निकाले, चोकर सहित उसकी रोटी बना के खाएँगे तो आपका मतलब भगंदर और उसमें बहुत ज़्यादा बवासीर में फ़ायदा मिलेगा। पेट के जितने भी रोग होते हैं उसमें चोकर का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। चोकर के निरंतर प्रयोग से भूख न लगना, सिर दर्द, जुकाम, अजरनी, मंदाग्नि जो भी रोग होते हैं वो धीरे धीरे दूर चले जाते हैं। चोकर के अभाव में आपको आँखों के रोग, बीपी, चर्म रोग, हृदय रोग आदि मतलब रोग होने के आपको जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं दोस्तों। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों? तो आप भी अपने जीवन में इन चीज़ों को अप्लाई कीजिए और आज से ही आप बिना चोकर यानी चोकर निकाले बिना रोटी बना के खाइए और उससे आपको बहुत ही कुछ ही दिनों में आपको उससे ज़बरदस्त फ़ायदा मिलने लगेगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड कम और नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिए और अपने अनुभव आप मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.